सुप्रभात बच्चों। पिछली वीडियो में हमने व्यंजन च को किया था। आज हम हिंदी वर्णमाला के व्यंजन छ को लेकर आए हैं। किसको लेकर आए हैं बच्चों? छ को लेकर आए हैं। हम हिंदी व्यंजन छ को करेंगे। तो देखो क्या बनता है छ से। ये क्या है बच्चों? छ से छाता। आप लोग जब बारिश होती है तो क्या लेकर जाते हो बारिश से बचने के लिए? छ से छाता। और ये क्या है बच्चों? देखो तो छ से छाछ। क्या है बच्चों? छ से छाछ। आप पीते हो ना गर्मियों में ठंडी ठंडी छाछ, आपने देखी है ना? और क्या बनता है छ से? छ से छड़ी। छ से छड़ी। आपके जो दादा या दादी होंगे घर पे, आपने देखा होगा उनको इस छड़ी के सहारे चलते हुए। तो ये क्या है? छ से छड़ी। और ये क्या है बच्चों? छ से छिपकली। छ से छिपकली। आप सबने अपने घरों में देखा होगा किसको? छिपकली को। दीवार पर चलती है ना छिपकली। और देखो बच्चों, ये क्या है? ये है छ से छात्र। जैसे आपको इंग्लिश में स्कूल में बोला जाता है स्टूडेंट, तो हिंदी में हम बोलते हैं छ से छात्र। तो बच्चों समझ में आया छ से क्या होता है? छात्र। बच्चों हमारा जो व्यंजन छ था वो यहीं पर समाप्त होता है। आप सब इन शब्दों की दोहराई घर पर करें। हम अगले वीडियो में मिलेंगे हिंदी वर्णमाला के अगले व्यंजन के साथ। तब तक बाय बाय।